स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel biology with Rajeev में। दोस्तों आज हम सब पढ़ेंगे 10th की साइंस, जिसमें आप लोगों को बताया जाएगा कुछ सामान्य लवणों के निर्माण की विधि तथा उसके गुणधर्म और उसके उपयोग। तो चलिए आप लोगों का ज़्यादा समय ना लेते हुए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है dhavan soda. आज का टॉपिक है dhavan soda, या इसे इंग्लिश में कहा जाता है वॉशिंग, इसे इंग्लिश में कहा जाता है वॉशिंग सोडा, वॉशिंग सोडा अथवा सोडा ऐश, सोडा ऐश। तो आज का टॉपिक ये है। तो सबसे पहले dhavan soda के बारे में जानेंगे। तो इसका रासायनिक नाम, dhavan soda का रासायनिक नाम, रासायनिक नाम, तो dhavan soda का रासायनिक नाम होता है sodium carbonate, sodium carbonate, carbonate. अब इसके अणुसूत्र की बात कर ली जाए तो इसका अणुसूत्र होता है Na2CO3 CO3 into 10H2O, इसका अणुसूत्र होता है। अब इसकी प्रकृति की बात कर ली जाए, प्रकृति, तो यह प्रकृति में क्षारीय लवण है, क्षारीय लवण। उसके बाद प्राप्ति स्थान देख लिया जाए, प्राप्ति स्थान, तो ये मुख्यतः कहाँ कहाँ पाया जाता है ये देखेंगे। आजमगढ़, आजमगढ़, जौनपुर, गाजीपुर आदि जिलों में पाया जाता है, आदि जिलों में पाया जाता है। बिहार और राजस्थान में भी पाया जाता है। तो ये रेह या सज्जी मिट्टी जिसे कहा जाता है उस रूप में पाया जाता है। अब इसके बनाने की विधि देखेंगे, यानी सोडा, dhavan soda जो है उसके बनाने की विधि। dhavan soda बनाने की विधि। तो इसमें सबसे पहले प्रयोगशाला विधि, प्रयोगशाला विधि। इस विधि में क्या होता है इसको आज जानेंगे। तो इसमें सबसे पहले कास्टिक सोडा का सांद्र विलयन लेते हैं, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस अधिक मात्रा में प्रवाहित करते हैं। उसके बाद सोडियम कार्बोनेट का विलयन प्राप्त होता है और उसको वाष्पित करने के बाद सोडियम कार्बोनेट के क्रिस्टल प्राप्त हो जाते हैं, अर्थात dhavan soda प्राप्त हो जाता है। तो सबसे पहले कास्टिक सोडा यानी NaOH, इसे सोडियम हाइड्रोक्साइड भी कहते हैं, या कास्टिक सोडा का सांद्र विलयन में CO2 gas यानी कार्बन डाइऑक्साइड गैस अधिक मात्रा में प्रवाहित करने पर सोडियम कार्बोनेट के विलयन प्राप्त होते हैं, यानी Na2CO3 के विलयन प्राप्त होते हैं।
प्राप्त होते हैं। अब इसके बाद सोडियम कार्बोनेट के जो विलयन प्राप्त हुए इसका वाष्पीकरण करने पर अर्थात इसका वाष्पन करने पर dhavan soda का क्रिस्टल प्राप्त होता है। जैसे रिएक्शन पर देखेंगे, जैसे यहाँ NaOH इसकी क्रिया कराते हैं कार्बन डाइऑक्साइड से, उसके बाद यहाँ बनता है Na2CO3 और जल। तो जब इसका वाष्पन किया जाएगा तो Na2CO3 into, यानी कहने का मतलब इसका जब वाष्पन किया जाएगा, वाष्पन, तब यहाँ प्राप्त हो जाएगा Na2CO3 into 10H2O। इस प्रकार सोडियम कार्बोनेट या dhavan soda बनाया जाता है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे। इसके बनाने की दो अन्य विधियां हैं जिसे औद्योगिक विधियों के अंतर्गत रखा गया है, यानी औद्योगिक विधियां, औद्योगिक विधियां। इसके अंतर्गत मुख्यतः दो विधियां आती हैं, जिसमें पहला है ली ब्लॉक विधि, ली ब्लॉक विधि, और दूसरा है साल्वे अमोनिया सोडा विधि, साल्वे अमोनिया सोडा विधि। ये दो प्रकार की विधियां हैं जिससे भी ये dhavan soda बनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आगे देखेंगे इसके गुणधर्म, dhavan soda के गुणधर्म, dhavan soda के गुणधर्म। गुणधर्म की यदि बात करें, इसके गुणधर्म, इसके गुणधर्म को दो भागों में डिवाइड किया जा सकता है, एक भौतिक और दूसरा रासायनिक।
तो सबसे पहले जानेंगे dhavan soda का भौतिक गुण। यहाँ भौतिक गुण इसको देखेंगे पॉइंट वाइज। इसमें पहला पॉइंट रख सकते हैं कि सोडियम कार्बोनेट सफेद रंग का, सोडियम कार्बोनेट सफेद रंग का ठोस पदार्थ है, ठोस पदार्थ है। दूसरे पॉइंट पे रख सकते हैं, दूसरा पॉइंट है इसका गलनांक 850 अंश सेंटीग्रेड होता है, 850 अंश सेंटीग्रेड होता है। अगला पॉइंट है तीसरा, यह जल में विलेय है, विलेय है यानी जल में आसानी से घुल जाता है। अगला पॉइंट है चौथा, चौथे पॉइंट पे रख सकते हैं यह रंगहीन, यह रंगहीन यानी बिना कलर के, गंधहीन, गंधहीन क्रिस्टलीय ठोस, क्रिस्टलीय ठोस है जिसमें जल के 10 यानी 10 अणु हैं। अगला पॉइंट है पॉइंट नंबर 5। पॉइंट नंबर 5 की बात की जाए तो इसमें इसे शुष्क वायु में रखने पर इसके क्रिस्टल जो है जल के अणु निकल आते हैं और इससे गर्म करने पर निर्जल सोडियम कार्बोनेट बनता है। यानी शुष्क वायु में रखने पर, शुष्क वायु में, शुष्क वायु में यदि इसको शुष्क वायु में रखा जाए तो इसके जल के क्रिस्टल प्राप्त होते हैं, जल के क्रिस्टल प्राप्त होते हैं। वहीं अगर इसको गर्म किया जाए, ये तो शुष्क वायु है, उसके बाद गर्म करने पर तो इसे जब गर्म किया जाएगा तो निर्जल सोडियम कार्बोनेट बनता है, निर्जल सोडियम कार्बोनेट बनता है। इस प्रकार इसके भौतिक गुण है। उसके बाद आगे देखेंगे इसके रासायनिक गुण। चलिए देखते हैं रासायनिक गुण इसके। dhavan soda का रासायनिक गुण, रासायनिक गुण। तो रासायनिक गुण की यदि बात करें तो सबसे पहले इसमें पहला पॉइंट रख सकते हैं उष्मा का प्रभाव। उष्मा का प्रभाव, जब dhavan soda या सोडियम कार्बोनेट में उष्मा प्रवाहित की जाती है या गर्म किया जाता है तो क्या होता है। तो यहाँ सबसे पहले उष्मा के प्रभाव में देखेंगे सोडियम कार्बोनेट Na2CO3 into 10H2O, जब इसे शुष्क हवा में खुला छोड़ने पर, यानी सोडियम कार्बोनेट को जब शुष्क हवा में खुला छोड़ देते हैं, यानी उष्मा का प्रभाव जब इस पर पड़ता है तो सोडियम कार्बोनेट के निर्जल क्रिस्टल प्राप्त होते हैं। जैसे यहाँ Na2CO3 into H2O plus 9H2O ये प्राप्त होता है। अर्थात ये जो है निर्जल सोडियम कार्बोनेट, ये है निर्जल सोडियम कार्बोनेट प्राप्त होता है कब? जब उष्मा का प्रभाव होता है। और यदि वही बात किया जाए कि इसे अधिक गर्म कर दे तो यानी Na2CO3 into H2O, अब इसे अधिक गर्म करने पर, अधिक गर्म करने पर तो यहाँ प्राप्त होता है Na2CO3 और H2O, यानी निर्जल सोडियम कार्बोनेट प्राप्त होता है। उसके बाद आगे देखेंगे पॉइंट नंबर 2 पे। पॉइंट नंबर 2 पे आता है यानी सोडियम कार्बोनेट की जल से क्रिया। 2 पे रख सकते हैं जल से क्रिया, यानी dhavan soda या सोडियम कार्बोनेट की जब जल से क्रिया कराई जाती है तो क्या बनता है? तो यहाँ क्षारीय विलयन प्राप्त होता है, क्षारीय विलयन प्राप्त होता है, प्राप्त होता है। अर्थात कहने का मतलब ये है कि dhavan soda जब जल से क्रिया करता है तो यह जल में अपघटित होकर क्षारीय विलयन प्राप्त होता है। जैसे देखेंगे Na2CO3 plus H2O, जब जल से इसकी क्रिया होगी तो ये बनाएगा NaOH sodium hydroxide plus H2CO3। इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ 2 बढ़ाएंगे और यहाँ 2, तो ये प्रबल क्षार प्रबल क्षार यानी क्षारीय विलयन और दुर्बल क्षार, दुर्बल क्षार बना अर्थात क्षारीय विलयन प्राप्त हुआ। उसके बाद पॉइंट नंबर 3 पे रख सकते हैं तीसरा जो रासायनिक गुण है अम्लों से क्रिया, अम्लों से क्रिया। तो जब dhavan soda या सोडियम कार्बोनेट अम्ल से क्रिया करता है तो मुख्यतः बनाता है लवण, जल तथा कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 बनाता है। कब? जब यह अम्ल से क्रिया करता है। जैसे Na2CO3+, अब ये अम्ल से क्रिया करा दीजिए HCl से, हाइड्रोक्लोरिक एसिड से, तो ये बनाता है NaCl sodium chloride plus CO2 plus H2O, यानी ये हो गया लवण और ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस और ये जल। तो इस प्रकार जब dhavan soda या सोडियम कार्बोनेट जल से क्रिया कराता है तो लवण, जल और कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। एक और रिएक्शन देखेंगे, जैसे यहाँ Na2CO3 plus, यहाँ इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ 2 बढ़ा देंगे और यहाँ 2 बढ़ा देंगे। इसकी क्रिया करा दीजिए H2SO4 से, H2SO4 से, सल्फ्यूरिक एसिड से। तो इसकी क्रिया कराने के बाद यहाँ बनेगा Na2SO4, Na2SO4 plus H2O और प्लस CO2 gas बन जाएगी। तो ये हो गया लवण और ये हो गया जल और ये हो गया कार्बन डाइऑक्साइड गैस। तो इस प्रकार कह सकते हैं जब dhavan soda या सोडियम कार्बोनेट अम्ल से क्रिया करता है तो लवण, जल और कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखेंगे अगला पॉइंट इस पे रख सकते हैं कि अगला पॉइंट इसमें चौथा पॉइंट रख सकते हैं CO2 से क्रिया, CO2 से क्रिया। तो जब CO2 से क्रिया करता है dhavan soda या सोडियम कार्बोनेट, तो ये मुख्यतः सोडियम बाइकार्बोनेट का अवक्षेप बनाता है। सोडियम बाइकार्बोनेट का अवक्षेप बनता है, अवक्षेप बनता है। जैसे रिएक्शन वाइज देखेंगे, Na2CO3 plus H2O plus CO2 से जब ये क्रिया करेगा तो यहाँ बनाएगा सोडियम बाइकार्बोनेट यानी NaHCO3। चूँकि ये अवक्षेप है इसलिए एरो नीचे और इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ 2 बढ़ाएंगे तो ये बन गया सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट का अवक्षेप बन गया। उसके बाद पॉइंट नंबर 5 पे देखेंगे रासायनिक गुण में। पॉइंट नंबर 5, बुझे चूने के साथ क्रिया, बुझे चूने के साथ क्रिया। तो जब सोडियम कार्बोनेट या dhavan soda बुझे चूने के साथ अपक्रिया करता है तो ये मुख्यतः ये बनाता है कास्टिक सोडा, कास्टिक सोडा या जिसे सोडियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं वो बनाता है। जैसे रिएक्शन वाइज देखेंगे, यहाँ Na2CO3 ये जब क्रिया करता है बुझे चूने के साथ अर्थात कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ जब ये क्रिया करेगा तो ये बनाएगा, यानी गर्म करने पर इसके साथ ये बनाएगा NaOH Sodium hydroxide plus calcium carbonate का अवक्षेप। इसको बैलेंस करने के लिए यहाँ 2 बढ़ा दिया जाएगा। तो इस प्रकार कह सकते हैं जब dhavan soda बुझे चूने के साथ क्रिया करता है तो कास्टिक सोडा और कैल्शियम कार्बोनेट का अवक्षेप प्राप्त होता है। इसके बाद आगे बढ़ेंगे, आगे देखेंगे हम सब कि dhavan soda का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है। dhavan soda का उपयोग, dhavan soda का उपयोग, dhavan soda का उपयोग, इसको पॉइंट वाइज देखेंगे। इसमें पहला पॉइंट लिख सकते हैं कि dhavan soda का उपयोग कठोर जल को मृदु बनाने में, कठोर जल को मृदु बनाने में, यानी कठोर जल को मृदु बनाने में किया जाता है। पॉइंट नंबर 2 है प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में, प्रयोगशाला में अभिकर्मक के रूप में, अभिकर्मक के रूप में इसका उपयोग होता है। पॉइंट नंबर 3 यानी तीसरा उपयोग है कागज तथा कपड़ा उद्योग में, कागज तथा कपड़ा उद्योग में। चौथा पॉइंट है यानी चौथा उपयोग है इसका बेकिंग सोडा या जिसे खाने का सोडा कहते हैं, बेकिंग सोडा बनाने में किया जाता है। अथवा अगला उपयोग है पांचवा, कांच तथा साबुन बनाने में, कांच तथा साबुन बनाने में, साबुन बनाने में dhavan soda का उपयोग किया जाता है। अगला है छठवां उपयोग है पेंट तथा सुहागा बनाने में, पेंट तथा सुहागा सुहागा या सफ़ेदा, सफ़ेदा बनाने में, सफ़ेदा बनाने में, यानी सफ़ेदा की यदि बात करें तो मिस्टेक हो जाता है तो सफ़ेदी लगाते हैं, वही सफ़ेदा बनाने में dhavan soda का उपयोग किया जाता है। और ये सफ़ेद पेंट बनाने में भी इसका उपयोग किया जाता है। अगला पॉइंट उपयोग इसका है आग बुझाने वाले यंत्रों में, आग बुझाने वाले यंत्रों में भी इसका उपयोग किया जाता है, यंत्रों में भी इसका उपयोग किया जाता है। तो इस प्रकार कह सकते हैं dhavan soda का उपयोग निम्नलिखित में प्रयुक्त होता है। तो बस आज इतना ही। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करें, लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें। और जो लोग चैनल पे नए हैं वे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें। इसके संदर्भ में कुछ क्वेश्चन दिए जाएंगे कमेंट बॉक्स में, उसको देख करके आप लोग क्वेश्चन का आंसर देंगे। जय हिंद।